दुनिया में शायद ही कोई ऐसा इंसान होगा जिसे गूमना पसंद नहीं होगा क्योंकि सब को दुनिया गूम कर अमेजिंग चीजों और जगों को देखना अच्छा लगता है लेकिन कई वजों से ऐसा करना मुश्किल हो जाता है ऐसे में एक ही विकल्प हमारे पास बसता है और वो है इंटरनेट जहां पर हम अपना कमफर्ट जोन छोड़े बिना दुनिया बर की अमेजिंग जगह और चीजों को केवल एक क्लिक में देख सकते है आज हम आपके लिए वही काम आसान करने जा रहे है आज हम आपको बताएंगे दुनिया बर से कुछ ऐसी ही अमेजिंग चीज़े जिसे आज से पहले आपने न तो देखा होगा और नहीं सुना होगा बारिश और उलावरुस्टिका किनारा ये तो सभी ने नोटिस कियाई होगा कि एक ही शहर में रहने के बावजूद कहीं बारिश होती है तो कहीं नहीं लेकिन अगर ऐसा है तो बारिश का एक आखरी छोर यानि किनारा तो जरूर होगा जहां से देखने पर एक तरफ बारिश और एक तरफ सुखा दिखाई देता होगा क्या आपने ऐसा देखा है? नहीं ना? लिकिन ऐसा देखा जा सकता है लिकिन ये बहुत मुश्किल है पहला तो इसके लिए बारिश बहुत तेज होनी चाहिए दुसरा आपका लग आपके साथ होना चाहिए ताकि आप वहाँ पर मौजुद हो जहां बारिश का किनारा बनने वाला है और तीसरा यह कि हवा बिलकुल शांत हो वरना बारिश हवा से स्प्रेड होते हुए आगे बढ़ती है तो किनारा दिख नहीं पाता अगर ये तीनों चीज़े आपका साथ देती है तो एक वीडियो की तरह आप भी बारिश का किनारा देख सकते है एक तरफ बारिश और एक तरफ सुखा ठीक इसी तरह ओलो के साथ भी होता है देखिए एक वीडियो में कैसे रिपोर्टर ओला वुस्टी की रिपोर्टिंग कर रहा है लेकिन कई लोगों का मानना है कि रिपोर्टर किसी पूल के नीचे खड़ा है इसलिए ऐसा दरश्य बना आपको क्या लगता है कमेंट करके बताईएगा सोब बबल अगर आप किसी जबरदस संडे इलाके में गूमने गए है या रहते है तो क्या आपने कभी उतनी ठंड में सोब बबल बनाया है मुझी पूरी उमीद है कि ऐसा कम तापमान में किसी भी तरह के पानी से खेलना आप बिलकुल भी पसंद नहीं करेंगे लेकिन ऐसा है तो आप एक बहुत रिशांदार चीज से अच्छूते है एक वीडियो को देखिए आप खुद समझ जाएंगे देखिए कैसे बबल कम तापमान की वज़े से बर्फ में बदल रहे है है ना खुबसूरत बैरिसास पिलवे एक सम्मोहित कर देने वाली खुबसूरती देखने से आपको क्याल रोग रहा है क्या ये कोई मैनमेड करिश्मा है या किसी तरह की प्राकृतिक घटना देखने पर तो ऐसा लग रहा है मानोपूच्वी के गर्ब में पानी जा रहा है लेकिन हम आपको बता दे कि ये एक मानोव निर्मित सम्रचना है जिसे स्पिलवे कहा जाता है जिसका काम बांध के पानी का स्थर बढ़ने पर अतिरिक्त पानी को निकालना होता है दुन्या भर में अलग-अलग तरीके से स्पिलवे बांधों पर पाए जाते है इस सरस से ये बांध को तूटने से भी बचाते है इस वीडियो में दिखाई दे रहा है स्पिल्ड वेब बैरी साल लेक पर बना है जब जलाशय का स्तर 440 फुट से ज्यादा होता है तो वो अपने आप विशाल कांक्रिट पाइप के जरिये निचले हिस्से में मौजूद शेत्रों तक सिंचाय आदी के उपाई के लिए चला जाता है जब पानी का सर बढ़ता है तब विजिटर्ज इस खुबसूरत द्रश्चे को देखने बारी मातरा में आते हैं पिछले 22 सालों में सिर्फ 4 बार ही इसका उपयोग हुआ है कौरकोग एक वीडियो में कैसे ये लोग पेड की चाल निकाल रहे है लिकिन क्या आपको मालूम है ऐसा क्यों किया जा रहा है आपने कौरक का नाम तो सुनाई होगा जिसका इस्तमाल हर जगह किया जाता है क्रिकेट बॉल से लेकर बेजबॉल बैट तक और अंत्रिक्ष्यान से लेकर आपकी फेवरेट ट्रिंक में भी दरसल इन पेडों को कौरक ओक बोला जाता है और ये सब सामान इनकी चाल से ही बनता है इस प्रोसेस में सबसे पहले बड़ी साउधानी से कौरकोक की छाल को हटा दिया जाता है इस बात का खास दियान रखा जाता है कि छाल के अलावा पेड को नुकसा न पहुचे चाल को लाद कर फैक्टरी में बेश दिया जाता है और पेड़ों को लगबग 10 साल के लिए आराम करने के लिए छोड़ा जाता है जिस से उस पर दुबारा चाल आ जाती है क्योंकि दुनिया में यही एक ऐसा पेड़ है जिस पर दुबारा से पूरी तरह चाल वापस रीजनरेट हो जाती है कागस की मूर्थिया इंटरनेट पर आपने ऐसी बहुत सी वीडियोज पहले भी देखी होगी लेकिन यह नहीं जानते होंगे कि यह क्या है तो चलिए आपको बताते है देखने में आम मूर्थिया और चीजों की तरह लगने वाली ये कलाकुरूतिया दरसल सैखडों कागसों से बनाई जाती है देखने में बिलकुल असली इसलिए लगती है क्योंके कागस, फोल्डेड और ग्लू से जुड़े होते हैं जिने कलाकुरूति का शेप दे दिया जाता है फैलिक सेंपर जोकी एक क्यूबन अमेरिकी कलाकार है उन्होंने इसमें महारत हासिल है पहले वो प्रिंटिंग हाउस में काम करते थे जहां फोल्डेड शीट दे कर उन्हें ऐसा करने का आईडिया आया सेंपर ने पहले रेंपर नॉटोरियस बिक की कलाकुरूति बना कर लोग प्रियता हासिल की जिसे उन्होंने हजारों पर तोवाले कागस की मदद से उनकी शिल्प कला को उके रा इन मूर्थियों की खास यतिया है कि फोल्ड करने पर ये दुबारा अपने शेप में आ जाती है और देखने में काफी दिल्चस्प और रिलेक्सिंग लगती है जिने बैठ कर आप गंटों तक देख सकते है आप सोच रहे हूँगे कि हम अब इसके बारे में बात क्यों कर रहे है क्योंकि बालों को हाइलाइट करना तो काफी आम है लेकिन ऐसा करने के लिए कुछ है स्टाइलिस ऐसी आस्चे रिजनक अनोखी चीज़े सामने लेकर आता है इसे लिस्ट में एड करना ही पड़ा जैसे इस हैर हाइलाइटर हैट को ही देख लीजे इसे पहले ग्राहक के सीर पर पहना दिया जाता है फिर उसमें बने चेदों से बालों के छोटे छोटे गुच्छे खीच कर बाहार निकाल दिया जाता है जिसके बाद बाहार निकले वे बालों पर कलर कर दिया जाता है और जब सारी प्रक्रिया हो जाती है उसके बाद देखिए कितना लाजवाब काम निखर कर सामने आता है पाइपलाइन ब्लास्टिंग एक फुटेज को देखकर लग रहा होगा कि किसी फिल्म का सीन है जिसमें कोई विशाल काई जीव, जमीन के अंदर तीजिसे रैंकता हुआ आगे बढ़ रहा है लेकिन ऐसा कुछ नहीं है इसे पाइपलाइन ब्लास्टिंग कहते है जो कंस्रक्शन वालों के लिए काफी आम है जो काम शुरू करने से पहले किया जाता है अब जरूर आप सोच रहे होंगे कि भला वो किसी मकसद से ऐसा करने पर भी तो मलबाव और मिट्टी वही पड़ा रहेगा तो हम आपको बता देख कि ऐसा इसलिए किया जाता है क्योंकि हर जगर जमीन एक सी नहीं होती है कही नरम होती है तो कहीं हाड और मोटी नरम जमीन को एसकेवेटर और बुल्डोजर के मदद से हटा दी जाती है लेकिन सक्त और मोटी जमीन पर ये आदोनिक मशिन काम नहीं आती इसलिए ऐसी जमीन को एक्स्प्लोजिव लगा कर सीरिस में फोडा जाता है ताकि वहां की जमीन दीली हो जाए हर साल लाखों लोग वाटरफॉल देखने के लिए एक जगह से दूसरी जगह गूमने जाते है लिकिन दक्षिनी पश्ची मिचीन के लोगों को अब कही जाने की जरुवत नहीं है क्योंकि वाटरफॉल अब खुद उनके शहर में है जी हाँ 121 मीटर उचाई गगन चुम्बी इमारत में मैनमेड वाटरफॉल बनाया गया है जिसने पूरी दुनिया का ध्यान अपनी दरव खीच लिया है लेकिन इसको आपरेट करना काफ़ी महंगा है पंप नीचे से 108 मीटर की उचाई तक पानी खीचने के लिए करीबन 800 युवान यानि की 8000 रुपे के बिजली केवल एक गंटे में खपत करते है जो भी हो देखने में बहुत कुपसूरत लग रहा है हमें ये जानने की हमेशा जिग्यासा रहती है कि अंतरिश में एस्ट्रोनाट कैसे रहते है वहाँ वे लोग कैसे खाते पीते हैं और सोते हैं वे कैसे बात्रूम करते हैं क्योंकि वहाँ तो सब चीजे उड़ती है खेर ये सब तो ज्यादा तर लोग अब जानते ही होंगे कि लेकिन क्या आपने सोचा है कि अगर जीरो ग्रैविटी में कोई एस्ट्रोनॉट इमोशनल हो जाए तो उसकी आँखों से निकलने वाले आसू के साथ क्या होगा? क्या वो भी बुन्त तैड़ने लगेगा? आसू तो नहीं एक वीडियो में ड्रिंकिंग वाटर का इस्तमाल करके एक एस्ट्रोनॉट ने दिखाया है कि आसू निकलने पर क्या होगा? देखे कैसे पानी का गुच्छा आख पर बनते जा रहा है और स्कीन से अलग नहीं हो रहा है। उम्मीद है एस्ट्रोनॉट्स ज्यादा एमोशनल नहीं होते होंगे वर्ना। वा कई बड़ी रोमांचकारी होता है। बहुत लोग इसे कैमरे में कैद भी करते हैं लेकिन हम आपको बता दे कि ये रैमबो का असली आकार नहीं है क्योंकि ये पूरा गोल होता है और जमीन से देखने पर केवल दनूश के आकार में आदा दिखाई पड़ता है। इसका आकार देखने के लिए आपको किसी बहुत उचे परवत या प्लेन में सफर करना पड़ेगा ताकि आप इसका ब्यूडिफुल व्यू ले पाए। ब्राजिलियन स्कीपर केटरपिलर एक बार जड़ा इस अद्बुत कीड़े को देखिए पिल पिले से रेंगते इस कीड़े का कोई निश्चित रंग नहीं है क्योंकि यह एक ट्रांसियू सेट जीव है यानि आप इसके अंदर की कोशिकाओ को यहां तक की नसों को भी आर बदल करती है और फिर जब यह अद्रिद जीव विक्सित होता है तो यह एक खूब सूर्ती सी तितली में बदल जाता है स्पेस क्रॉफ लांच हर साल कई दर्जनों रोकेट स्पेस में लांच होते है लेकिन क्या आपने अपनी आखों से ऐसे किसी ने केरियर रोकेट को आस्पान में जाते हुए देखा है जवाब नामे ही होगा बाल हम इतने लखी कहां लेकिन कुछ लोग है जो इस बात के लि लिया गया है ना शानदर द्रश्य चीन की दिवार 21,196 किलो मिटर लंबी है इसे बनाने में सबसे पहले लकड़ी और पत्थरों का इस्तवाल किया गया था बात में इसे इट का इस्तवाल कर बनाया गया मित के मुताबिक इसे चान से देखा जा सकता है लेकिन ये असली मे ऐसा नहीं है लेकिन क्या आप जानते हैं इस विशाल दिवार का अंत कहा है चीन के कीन ह्युआंग दो शहर में मौजूद संगाई के पास में दुनिया की सबसे लंबी दिवार खत्म हो जाती है जहां बवाई समुद्र में मिल जाता है इसका आखरी छोर चीन की दिवार के इस हिस्से को लाओ लॉंग तू या ओल्ड ड्रेगन हेट के नाम से जाना जाता है इसका नाम ओल्ड ड्रेगन हेट पड़ा क्योंकि जिस जगए ये दिवार समुद्र में मिलती है उसे देखकर ऐसा लगता है मानो ड्रेगन अपना मुह समुद्र में डुबा रहा है चले झाल झाल झाल